Hamara America चैनल पे आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट सुभाष। उम्मीद करता हूं कि आप सब लोग ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे कि अमेरिका में हाईकिंग जो है, जिसको ट्रैकिंग भी बोला जाता है, वो कैसे करते हैं। दोस्तों, अमेरिका की स्टेट पेंसिल्वेनिया का एक मेजर सिटी है फिलाडेल्फिया, और उसके पास पड़ती है ये रिवर जो आप देख पा रहे हैं पीछे। इस रिवर का नाम है Schuylkill रिवर। और ये रिवर जो है बहुत लंबी है और इसके आसपास जो एक ट्रेल बनी हुई है वो 35 माइल करीब करीब लंबी ट्रेल है। तो उस ट्रेल पे हम लोग जो है अभी वॉक करेंगे और आपको दिखाएंगे कि यहाँ पे हाईकिंग या फिर ट्रैकिंग जो है उसको कैसे किया जाता है। मौसम की बात करें तो आप देख सकते हैं थोड़े बहुत बादल हैं आकाश में, लेकिन मोस्टली आज जो है वो क्लियर ब्लू स्काई है और बारिश होने की संभावना जो है बहुत कम से कम है। थोड़ा सा गर्मी है जहाँ यहाँ पे 30 से ज़्यादा टेम्परेचर है आज, लेकिन जो हमारी ट्रेल है वो ट्रीज़ के साथ बहुत ज़्यादा कवर्ड भी है। इस ट्रेल में कुछ कुछ जगह पे ऐसे आप देख सकते हैं पिकनिक एरियाज़ भी बने होते हैं और ये आप देख सकते हैं बहुत सारे टेबल्स लगे हैं यहाँ पे, ग्रिल्स भी लगी हैं। यहाँ पे लोग अपना आग जला के जो है ग्रिलिंग वगैरह भी कर सकते हैं। और हम इस एरिया के बारे में आपको थोड़ा सा और बताएंगे, ये पिकनिक एरिया है इसके बारे में कभी किसी और दिन बताएंगे और हम पिकनिक करेंगे भी उस दिन और आपको दिखाएंगे पिकनिक कैसे करते हैं। लेकिन आज हम आपको इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं हाईकिंग के बारे में, तो चलिए उसी पे फोकस करते हैं। ट्रेल का कुछ एरिया जो है कच्चा है, इस तरह से आप देख सकते हैं। कुछ एरिया जो है इस पर इन्होंने यहाँ पे सड़क टाइप बना रखा है, यहाँ पे इसको पेव्ड एरिया बोलते हैं। और यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ तक जो है पेव्ड एरिया था। इसके बाद ये जो है रेगुलर ट्रेल जो शुरू हो जाती है, जो पेव्ड नहीं है। पेव्ड और अनपेव्ड का मतलब होता है पेव्ड में जो है कंक्रीट या फिर जो है एसफॉल्ट डाल रखा होता है जिस पे ड्राइव भी कर सकते हैं लोग, जबकि अनपेव्ड जो है वो उस पर ड्राइव करना थोड़ा सा हो जाता है, लेकिन वो उस पर्पज़ के लिए बनाई नहीं जाती जनरली। और इस वाली ट्रेल्स को जो मेंटेन करने वाला जो मैनेजमेंट है, उन्होंने ये आप देख सकते हैं यहाँ पे रेत जो है मंगवा के रखी हुई है। इसमें थोड़ा थोड़ा पत्थर भी है, ग्रेवल जिसको बोलते हैं, यहाँ पे छोटा पत्थर जो होता है वो भी है इसमें। तो उससे ये है जब सरफेस पे जो पड़ता है तो इस पर जब वॉक करते हैं तो वहाँ से पाँव स्लिप नहीं होते। तो इस पर जब वॉक करते हैं आप देख सकते हैं इस रेत और बजरी वाला जो मिक्स है तो ऐसी आवाज़ आती है थोड़ी।
ये मेरी वाइफ और बच्चे वो वहाँ पे वॉक करते करते जा रहे हैं। मैं आपको थोड़ा पीछे एक दो चीज़ें दिखाने लग गया था, इसलिए थोड़ा सा पीछे रह गया मैं। तो हाईकिंग करने में दोस्तों पैदल चलते हैं हम लोग, आप देख सकते हैं। और ये वाली ट्रेल काफ़ी सुंदर है। ये ब्लैकबेरीज़ के पौधे हैं। अभी ये पकी नहीं है पूरी तरह से, कुछ एक पकी है। जब ये पक जाती हैं तो एकदम से काली हो जाती हैं, ये आप देख सकते हैं इस तरह से। दोस्तों अमेरिका में आए मुझे पंद्रह साल से ज़्यादा टाइम हो रहा है अभी, लेकिन हाईकिंग की अगर बात करें तो हमने जो ऑन एंड ऑफ़ करते रहे हैं, लेकिन पिछले चार पाँच साल से हम जो है ज़्यादा रेगुलरली अभी कर रहे हैं।
Wild strawberry. One is there. Where did the other one go there?
Good job. तो दोस्तों हाईकिंग करते करते हमारा एक पर्पज़ ये भी होता है कि हमारे जो बच्चे हैं इनको जो यहाँ की लैंड है, जो यहाँ का एनवायरनमेंट है, उसके बारे में हम जानकारी भी दें। और जैसा कि हम इनको प्लांट्स के बारे में यहाँ पे बताते रहते हैं, या जो भी एनिमल्स भी हैं यहाँ पे उनके बारे में भी हम इनको अवेयर करते हैं। और ख़ासकर प्लांट्स में कुछ poisonous plants भी होते हैं तो उनके बारे में हम बताते हैं कि इनको टच नहीं करना। तो हम इनको ये नहीं रोकते कि तुम सभी प्लांट्स को मत टच करो, लेकिन जो जो poisonous हैं जिनको टच नहीं किया जा सकता तो उसके बारे में हम इनको प्रॉपर जानकारी देते हैं ताकि दूसरे नॉन टॉक्सिक प्लांट्स जो हैं उनको ये एंजॉय कर सकें और उनके जो है बेनिफिट्स फ्यूचर में ले सकें। तो उसके बारे में हम इनको जानकारी भी देते रहते हैं। और जैसे कि आपने अभी देखा कि आ, मेरा जो सन है इसको वाइल्ड स्ट्रॉबेरीज़ के बारे में पता था। और ये हमारी फैमिली वाले खा रहे हैं Asian वाइनबेरीज़, वो क्या होती हैं उसके बारे में एक अलग ब्लॉग में मैं जानकारी दे रहा हूँ, तो उसको आप जो है वो देख सकते हैं। और हम लोग जनरली ऐसी trails पे ही आते हैं जहाँ पे कुछ और लोग जो हैं वो भी वॉक कर रहे होते हैं। दोस्तों हाईकिंग के लिए शूज़ जो है उनका अच्छे होना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आप देख सकते हैं हमारे बच्चों ने क्रॉक्स डाल रखे हुए हैं। क्रॉक्स जो हैं ये अच्छे होते हैं वॉक करने के लिए क्योंकि नीचे से काफ़ी स्ट्रांग रहते हैं, तो इनमें से कांटा वांटा जो है वो नहीं लगता। और जो स्नीकर शूज़ होते हैं ऐसे जो होते हैं वो वाले उनमें चलने में थकान नहीं होती। तो इस तरह से आपके जो शूज़ हैं वो अच्छे होने चाहिए हाइक करने के लिए।
और शूज़ के अलावा जो सर पे टोपी जो है, ख़ासकर बच्चों के, वो भी ज़रूरी है। आज तो खैर धूप नहीं है अभी बहुत ज़्यादा, लेकिन कभी कभी धूप होती है, तब जो है ये टोपी बहुत ज़रूरी होती है। और टोपी ऐसी होनी चाहिए जिससे आपकी थोड़ी नेक भी कवर हो जाए, ताकि आपको बहुत ज़्यादा धूप ना लगे। जैसा कि आपने देख ही लिया है, आशा जो मेरी वाइफ है उसने और हमारी छोटी बेटी सावी है, उन्होंने दोनों ने बैग उठा रखे हैं। इन बैग्स में दोस्तों हमारे कुछ एक फ्रूट्स रखे हुए हैं खाने के लिए, हमारे स्नैक, और साथ में हमारी पानी की बॉटल्स हैं। और पानी जो है वो हाइड्रेशन के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब आप चलते हो, हाइक करते हो, तो आपकी सांस जो है वो तेज़ हो जाती है नॉर्मल से, और उसके साथ जो है पर्सपिरेशन, रेस्पिरेशन जो भी होता है उसमें आपका पानी जो है वो ज़्यादा सूखता है लंग्स में से, तो उस तरह से आपको जो है डिहाइड्रेशन आपकी बढ़ती है। तो इसलिए पानी जो है उसको पीना बहुत ज़रूरी है। ये हमारी लिटिल हाइकर है, अभी ये चार साल की ही है, लेकिन हमारे साथ जब वॉक करने की बात आती है तो दो तीन माइल आराम से चल लेती है। जब भी यहाँ पे हम हाइक करने आते हैं तो हमारे बच्चे बहुत एक्साइटेड होते हैं इस वाली पेंटिंग को देखने के लिए। ये पेंटिंग है मारियो की, सुपर मारियो, जैसा कि आप जानते हैं। तो ये हमारे लिए बच्चों के लिए एक तरह से लिटिल लैंडमार्क है यहाँ पे। इसको देख के वो बहुत खुश होते हैं। और जब आप हाइक करते हैं तो वहाँ पे आपको कुछ लोग जो हैं कुत्ते के साथ भी दिख जाते हैं। कुछ एक कुत्ते जो हैं वो अग्रेसिव हो सकते हैं, तो उनसे आपको जो है थोड़ा सा दूर रहने की ज़रूरत है। अच्छा होता है कि आप थोड़ा सा साइड पे हो जाएं। खासकर जब आपके साथ बच्चे होते हैं तो आपको बच्चों को जो है साइड पे करना पड़ता है और उनको बहुत ध्यान से आपको रखना पड़ता है। और दोस्तों ट्रेल पे चलते समय हम जो है ध्यान रखते हैं कि हम सिर्फ ट्रेल पे ही रहें, क्योंकि ज़्यादा इधर उधर जाएंगे तो उससे जो है वहाँ पे एक तो प्लांट्स को हम डैमेज कर सकते हैं, दूसरा वहाँ पे जो छोटे एनिमल्स हैं उनको भी परेशानी हो सकती है। तो इसलिए हम जो है ट्रेल पे रहने की ही कोशिश करते हैं। पेड़ पौधे और जंगली जानवरों के अलावा आप जो है किसी भी ट्रेल का जो है वो लैंडस्केप उसको भी आप इंजॉय कर सकते हैं। जैसे हमें अलग अलग तरह की रॉक्स देखना बहुत पसंद है। जैसे आप देख सकते हैं ये वाली जो है रॉक्स हैं यहाँ पे, ये ब्लैक रॉक है शायद मुझे लगता है। तो ये बहुत कॉमन है हमारे एरिया में यहाँ पे। तो ये देखने में बहुत अच्छी लगती है। इसका बहुत सुंदर सुंदर लैंडस्केप होता है। इस पर अलग अलग तरह की एल्गी लगी होती है, लाइकन्स लगे होते हैं और कुछ जो है वाइल्ड प्लांट्स जो हैं वो अलग अलग तरह के होते हैं।
और ये आप देख सकते हैं यहाँ पे एशियन वाइनबेरी का भी एक पौधा लगा हुआ है ऊपर जाके। वो ये वहाँ कैसे पहुँचा ये तो खैर नेचर को ही पता है ज़्यादा, लेकिन मैं अगर अंदाज़ा लगाऊँ तो मुझे लगता है किसी पंछी ने इस वाइनबेरी को खाया होगा और वहाँ पे उसने अपना पू किया होगा और उसमें से कोई बीज होगा जो वो वहाँ पे उग गया होगा। या फिर एक पॉसिबिलिटी और है कि ऊपर कुछ एशियन वाइनबेरी के पौधे होंगे, वहाँ से जो है इसका बीज हो सकता है पानी के साथ जो है आ गया हो जब बारिश हुई हो तो हो सकता है उस टाइम पे उग गया हो। तो इस तरह से आप जो है ट्रेल के पे चलते चलते जो है वंडर भी कर सकते हैं, थोड़ी जो है स्पेकुलेशंस लगा सकते हैं, प्रेडिक्शंस लगा सकते हैं कि यहाँ पे क्या हुआ था, क्या होगा, क्या हो सकता है। और अमेरिका में ट्रेल्स पे जनरली पेट वेस्ट के ऐसे स्टेशन लगे रहते हैं, आप देख सकते हैं। यहाँ पे ये बैग्स रखे हैं, इसमें से बैग निकाल के उससे जो है उठा के उसका जो पूप होता है उसको आप इस ट्रैश पेन में डाल सकते हैं। जब भी हाइक करने के लिए आते हैं घर से अपना टेम्परेचर वगैरह या वेदर की कंडीशन जो है वो चेक करके आते हैं। अभी लास्ट वीक की ही बात बताता हूँ आपको, यहाँ पे काफ़ी जो है हमारी तरफ बारिश हुई थी उन दिनों, और जब मैंने वेदर चेक किया, बारिश तो खैर हो ही रही थी, पता ही था हट हट के बीच बीच में, लेकिन जब मैंने वेदर चेक किया तो फ्लडिंग के आसार भी बता रहे थे कि यहाँ पे फ्लडिंग का भी रिस्क जो है वो बढ़ा हुआ है। दोस्तों वैसे तो इस रिवर का पानी जो है वो नीचा ही रहता है, लेकिन अभी पिछले हफ्ते जो है इसका पानी यहाँ तक आ गया था, ऊपर तक ही आप देख सकते हैं। यहाँ से आपको अंदाज़ा लग जाएगा इन पौधों से, इस मिट्टी से आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि पानी जो है वो कितना ऊपर तक आ गया हुआ था। और इसका कारण ये था कि यहाँ पे बहुत सारी जो है बारिश हुई थी कुछ कुछ एरियाज़ में, और वहाँ से जो है पानी आके जो है इस रिवर में इसका लेवल बढ़ गया था, तो उस वजह से यहाँ पे आना थोड़ा रिस्की था, तो इसलिए हम लास्ट वीक यहाँ पे नहीं आए। और दोस्तों जब भी हम हाइक पे आते हैं तो हम थोड़ा सा wild life का भी ध्यान रखते हैं, जैसा मैंने पहले आपको इंडिकेट किया था। तो wild life में खासकर जो ऐसे वाले एरियाज़ होते हैं जहाँ पे पत्थर हैं, इनमें कई बार स्नेक्स बैठे होते हैं यहाँ पे। और कुछ स्नेक्स तो खैर पानी वाले होते हैं, वाटर वाले, वो तो पॉइजनस नहीं है हमारे पेंसिल्वेनिया में यहाँ पे, लेकिन अलग अलग एरिया में अलग अलग तरह के जो स्नेक्स हो सकते हैं। तो इसलिए हमें थोड़ा सा जब हम इनके इनके पास से निकलते हैं या फिर इनके पास हम खड़े होते हैं तो हम जो है पूरा ध्यान रखते हैं कि वहाँ पे स्नेक्स वगैरह ना हो। अगर स्नेक्स की बात करें तो आज भी हमने, हमारे बच्चों ने खैर एक दो देखे हैं, तो उनको हमने काफ़ी एजुकेट कर रखा है खैर कि पॉइजनस स्नेक्स जो हैं यहाँ पे कैसे हैं। अभी तक हमारा जो इनकाउंटर हुआ है वो नॉन पॉइजनस स्नेक्स के साथ ही हुआ है।
आ, हमने पानी वाले स्नैक्स काफ़ी देखे हैं यहाँ पे, और दूसरे जो गार्डन स्नेक जो होते हैं, जो रैट्स वगैरह माउस वगैरह खाते हैं, वो देखे हैं। उसके अलावा एक दो टाइप के हमने और स्नैक्स देखे हैं। तो फॉर्चुनेटली लकीली हमारा जो पाला पड़ा है वो नॉन पॉइजनस स्नैक्स के साथ ही पड़ा है, जो कि अच्छी बात है। और उनको हमने अच्छे से देखा, एंजॉय किया उनको, और उन्होंने हमें जाने दिया और हमने उन्हें जाने दिया, जो कि नेचर के लिए एक बहुत अच्छी चीज़ है, देखा जाए। जी और जी न दो वाली जो पॉलिसी है। जब हम इंडिया में थे वहाँ पे तो खैर स्नेक देखना चाहिए, पॉइजनस है नहीं है उसको छोड़ते नहीं थे वहाँ पे। जो सांप है वो तो सांप ही होता था वहाँ पे, तो उसको बहुत रेयर देखा है मैंने। कभी बेचारा अपने आप बच के निकल गया हो तो निकल गया, लेकिन कभी किसी ने मैंने देखा है छोड़ा नहीं है वहाँ पे, <laughs> एटलीस्ट हमारे पंजाब में जहाँ से मैं ग्रो अप हुआ हूँ। स्नैक्स के अलावा यहाँ पे भालू जो होते हैं उनका भी ध्यान रखना पड़ता है आपको। हमारे पेंसिल्वेनिया में जो है वो जनरली दिख जाते हैं लोगों को, खासकर सेंट्रल पेंसिल्वेनिया में जो है अमेरिका की स्टेट। कुछ एरियाज़ में ज़्यादा होते हैं, कुछ में कम होते हैं, लेकिन हमारे पर्टिकुलर एरिया में लोग बताते हैं कि उनको दो तीन साल बाद जो है एक दिख जाता है यहाँ पे। हमें अभी तक नहीं दिखा, लकीली टच वुड, दिखना भी नहीं चाहिए। <laughs> तो उनका भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। हालांकि ब्लैक बियर जो हैं वो इतने डेंजरस नहीं होते, लेकिन अगर आप वो अपने बच्चे के साथ हैं तो फिर वो डेंजरस हो सकते हैं। जबकि ब्राउन बियर जो हैं वो क्योंकि कार्निवोर्स होते हैं, वो काट वाट भी सकते हैं, तो इसलिए उनका जो है वो ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है। पर लकीली वो हमारे पेंसिल्वेनिया में यहाँ पे आ, मेरी नॉलेज में तो नहीं है। और स्नेक्स और भालू के अलावा हमें ध्यान रखना पड़ता है यहाँ पे माइट्स का और टिक्स का, क्योंकि यहाँ पे जो जंगली जानवर हैं, बर्ड्स हैं, तो उनके जो टिक्स होते हैं, जो चिचड़ होते हैं या फिर माइट्स जो जुएँ होती हैं, वो यहाँ पे कभी-कभी रहती हैं और जब हम वॉक करते हैं यहाँ पे तो वो चढ़ जाती हैं, तो इसलिए उनका ध्यान रखना पड़ता है। वैसे तो आपको फ़ील होता है अगर आपके सर पे या कहीं पे ऐसे चल रही है तो आप उसको जो है वो निकाल सकते हैं खड़ा कर, लेकिन कभी-कभी हमारे साथ हुआ है कि हम जैसे खाना खा रहे हैं घर पे बैठे, जब ऐसे ही बैठे मूवी देख रहे हैं, तो वहाँ पे किसी ने नोटिस किया कि किसी के सर पे जो है वो यहाँ पे लगी हुई होती है, तो उनका थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ता है क्योंकि वो भी बहुत सारी बीमारियाँ फैलाती हैं। Poisonous plants की बात करें तो एक ये वाला पौधा है जिससे हम अपना बच्चों को थोड़ा ध्यान रखने की उनको एजुकेट करते हैं। इसको बोलते हैं पॉइजन आईवी। अगर ये वाला पौधा जो है ये टच हो जाए या इसका जो किसी तरह से पत्ते टूट के जो हैं वो जब बच्चे खेल लें इसके साथ तो उनके हाथ पे जो है रैशेज़ हो जाते हैं, एकदम से लाल हो जाएगा और वहाँ पे रैशेज़ हो जाएंगे। खुजली जो है वो काफ़ी काफ़ी दिन तक हटती नहीं है, वो ठीक नहीं होती। तो इसका नाम है पॉइजन आईवी। इस पर मैं अलग से किस दिन एक वीडियो बनाऊंगा और उसमें दिखाऊंगा कि पॉइजन आईवी जो है वो कैसी कैसी होती है। और एक पौधा है ये वाला, इसको स्टिंगिंग नेटल बोलते हैं।
इसके पास अगर हाथ लेके जाएंगे, उल्टा हाथ, या कहीं पे भी अगर बाजू पे लग जाए तो जैसे मधुमक्खी डंक मारती है इसी तरह से ये स्टिंग करता है, तो इसलिए इसको स्टिंगिंग नेटल बोलते हैं। जब हम हाइक पे आते हैं तो बच्चे हमारे जो हैं उनको साथ में खेलने का भी मौका मिलता है, एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करने का ज़्यादा मौका मिलता है और वो जो है छोटी छोटी एक्टिविटीज़ करना शुरू हो जाते हैं। तो इस तरह से इनमें एक तरह से देखा जाए तो टीम बिल्डिंग जो है वो भी बढ़ती है। अभी शाम भी दोस्तों होने वाली है, जो सनसेट है वो होने वाला है। अभी हम लोग घर जाएंगे और घर जाके अपना डिनर वगैरह करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने आपको बहुत ही एक बेसिक सा आइडिया दिया कि अमेरिका में हाइक कैसे करते हैं, और कुछ बातें इसमें कंटेक्चुअल भी थी क्योंकि ये बहुत ही एक तरह से फ्लैट सरफेस वाली जो हाइक थी एक तरह से देखा जाए तो। आ, कुछ हाइक्स जो हैं उसमें बहुत ज़्यादा नेचुरल साइट्स भी रहती हैं, उसमें कहीं पे पत्थर आ रहे हैं, कहीं पे कुछ आ रहा है, कहीं पे ऊंची है, कहीं पे नीची है, और अलग अलग तरह का जैसे हैबिटेट होता है उसके हिसाब से जो है हाइक जो है कभी कभी डिफरेंट होती है। लेकिन ये वाली बहुत ही एक बेसिक थी और इसमें आइडिया हमारा यही था कि आपको हम बताएं कि अमेरिका में हाइक जो है वो कैसे करते हैं, उसमें क्या किन किन चीज़ों का जो है वो ध्यान रखना पड़ता है, कैसे कैसे प्रिपेयर करते हैं, और जब आप वॉक करते हैं या हाइक करते हैं तो कैसे कैसे जो चीज़ें आपको जो है ऑन रूटीन पे ऑब्ज़र्व कर सकते हैं। हाइक्स पे हम दोस्तों जाते रहते हैं और आपको और भी हाइक्स जो हैं उसके व्लॉग्स हम दिखाएंगे आने वाले टाइम में, और उसमें जो जितना भी हमारे से जो अलग अलग तरह की वैरायटी जो हम उसमें इंक्लूड कर पाए हम करने की कोशिश करेंगे, ताकि आपको जो है एंटरटेनमेंट भी मिलता रहे और इन्फॉर्मेशन भी मिलती रहे। उम्मीद है दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव भी लगा होगा। ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। अगर आपकी कोई फीडबैक है या कोई भी किसी तरह का क्वेश्चन है तो आपको उसको कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं और मैं उसको आंसर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। आपसे हम मिलेंगे एक नए वीडियो में और दिखाएंगे हमारी अमेरिका की लाइफ का एक नया रंग। तब तक आप और वीडियोस देखते रहिए आपके अपने चैनल से जिसका नाम है Hamara America.